गुड मॉर्निंग बच्चा party, good morning, good morning. कैसे हो आप सब? आ, वीडियो थोड़ा सा फंस रहा होगा मुझे ऐसा लग रहा है, तो अभी सब सही हो जाएगा, don't worry. ठीक है, सब कुछ अच्छा है, मस्त है अब, चलो don't worry, okay good, very good. चलो सब कुछ मस्त चल रहा है ना बाबू, कोई दिक्कत नहीं है। तो आ जाओ सभी जल्दी से। Good morning, very very good morning. Video चल रहा है ना? वीडियो चल रहा है, किसी का रुक तो नहीं रहा है ना? हंस तो नहीं रहा वीडियो? सभी बच्चे जल्दी जल्दी कमेंट करके बताओ, फटाफट आगे बढ़ते हैं। हाँ ठीक है बच्चा, ओके। चलिए, तो अभी अभी हमने चर्चा किया धातु, अधातु और उपधातु के बारे में। तो प्यारे बच्चों, जो अधातु होती है या धातु होती है, इनकी संख्या तो आप मतलब एक प्रकार से कंफर्म नहीं कह सकते हो या फिर ज़्यादा है कह सकते हो, लेकिन जो उपधातु होती है ये मेटालिक, मेटलॉइड जिसे बोलते हैं या सब मेटलिक बोलते हैं, हाँ इसकी इंग्लिश अजीब अजीब टाइप की होती है, सब मेटालिक या मेटलॉइड बोलते हैं, इनकी संख्या कुल मिला के सात होती है। ठीक है, समझ रहे हो ना भाई। दीपक को ब्लॉक कर दो, दीपक यादव को परमानेंट ब्लॉक कर दो, इनको पढ़ना नहीं है। ठीक है, दीपक को ब्लॉक करो। Ram Janaki ji good morning, Sonu gaming good morning, Kashmiri Lakhra, Mukesh Parmar good morning, good morning बेटा। मुकेश परमार तुम्हारा दिमाग एक पैदल है कभी, हाँ एकदम पागल वागल है का ये, मैं खुद देखा हूँ, उसके बाद फिर ये देख रहे हो। हाँ Renu Chaudhary good morning, Dilip ji good morning, L S Verma good morning, Jyoti good morning, good morning Radhika good morning, Himanshu ji good morning, सभी बच्चों को good morning, Heena Sahu good morning, Vikas Bind ji good morning. आ, सबका कमेंट मुझे दिख रहा है, ठीक है। Priyanka Sharma good morning, Rohit Mehra good morning, Narayan Naina, Irfan Ansari, Babita Maurya, सबको गुड मॉर्निंग। तो सब कुछ अच्छा चल रहा है, आगे बढ़ा जाए। चलिए बच्चों, आज आपका जो दूसरा चैप्टर है ये ख़त्म हो जाएगा। दूसरा चैप्टर का ये लास्ट क्लास है और मुझे अब क्लास को थोड़ा जल्दी शुरू करना होगा, है ना, क्योंकि लेट हो जाता है, फिर इधर साइड में कक्षा आठ वाले आके डंडा कर देते हैं तो थोड़ा सा डिस्टर्ब हो जाता है। लेकिन आज तुम्हारी क्लास छोटी नहीं होगी, टेंशन मत लो, आज तुम्हारी क्लास हम बड़ी चलाएंगे। हाँ।
ठीक है। Anshika Saroj good morning, Manoj Yadav, Mohit Tiwari good morning. तो देखो बच्चों, हम लोग metal, non metal and metalloid इसके बारे में पढ़े थे, तो ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। सभी बच्चे जल्दी से क्लास को लाइक और शेयर कर दो बाबू, चलो फटाफट, देर ना किया करो यार। देखो लाइक और शेयर आपकी जिम्मेदारी है। अब अगर इसको भी नहीं करते हो, तुम इसमें भी थोड़ी कंजूसी करते हो तो फिर ये गड़बड़ है। फिर ये समझ लो मेरी आत्मा जो है ना वो नहीं कहती कि पढ़ाया जाए अच्छे से। हाँ, बाकी हम भरपूर कोशिश करते हैं कि आपको फ्री मिले और बहुत बेहतर क्लास मिले। पीडीएफ फाइल इस चैप्टर की आपको कल भेज दी जाएगी। चैप्टर दो की पीडीएफ फाइल टेलीग्राम चैनल में कल भेज दी जाएगी, ठीक है। जो बच्चे कमेंट कर रहे हैं, काफ़ी परेशान दिख रहे हैं, उनको भेज दिया जाएगा, टेंशन ना लें। तो टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन करे हो तो आप भी ज्वाइन कर लो, PVR study Telegram channel. चलो तो बच्चों, हम लोग अधातु के बारे में, धातु के बारे में पढ़ लिए थे, आज हमें उपधातु के बारे में चर्चा करना है। उपधातुएं क्या होती हैं? कुछ तत्व तो ऐसे होते हैं जो धातु अधातु के कणों के बीच के गुण वाले होते हैं, वो क्या कहलाते हैं? वो उपधातु कहलाते हैं। जैसे इंसानों में आपने देखा है, एक महिला होती है, एक पुरुष होता है। महिला और पुरुष के बीच का भी कोई होता है, पता है तुम्हें कि नहीं? कितने लोग जानते हो? हाँ, महिला और पुरुष के बीच का भी कोई होता है, आप लोगों को पता है कि नहीं? जिन्हें किन्नर बोलते हैं। हाँ, ऐसा ही तो होता है ना, ऐसा ही तो होता है ना। देसी भाषा में गाँवों में हिंजड़ा बोलते हैं, सुने हो कि नहीं? तो ऐसा माना जाता है कि वो महिला और पुरुष दोनों के गुण वाले होते हैं। उसी तरह से जो धातु अधातु होती है ना, इनके दोनों के गुण वाले होते हैं, जिन्हें उपधातु बोलते हैं। हम्म, ठीक है विकास बेटा, कुछ समझ में आ रहा है एक आध बात? नीरज मदेशिया, सुनील यादव, चलो तो ये उपधातु कितनी होती है, इनकी कुछ और भी एक परिभाषा आप ऐसे भी कह सकते हो कि वह तत्व जो धातु अधातु दोनों के गुण वाले होते हैं वो उपधातु कहलाते हैं। तो बस इसमें कोई बहुत बड़ी बात है नहीं, बिल्कुल छोटा सा बात है। हम्म, समझ गए। उपधातुओं की संख्या निश्चित होती है, ये सात होती हैं। कितनी है? सात हैं, ठीक है। कितनी होती हैं? उपधातु सात होती हैं संख्या में। अब सातों के नाम कोई बताएगा? हाँ, सातों का नाम कोई बताएगा?
जल्दी बताओ। अमित बेटा तुम्हें पढ़ना है कि नहीं? हाँ पढ़ना है तो पढ़ लो, नहीं पढ़ना है तो जाओ कुछ काम करो, हाँ साफ सफाई करो। इनका नाम है अमित योगीराज। अमित योगीराज पढ़ लो बाबू, पढ़ लो, पढ़ लो, ज़िंदगी में कुछ कर पाओगे। हाँ पढ़ लो, ठीक है। शिवम विश्वकर्मा, चलो ठीक है। तो उपधातुओं का संख्या कोई बताएगा? सात कौन कौन सी होती है? आ, कमेंट्स थोड़ा बड़ा दिखे इसलिए रुको, मुझे फ़ोन लेना पड़ेगा हाथ में। हाँ चलो ठीक है, एक मिनट रुक जाओ, मुझे कमेंट देखने दो आप लोगों के, काफ़ी परेशान लग रहे हैं कुछ। तो ठीक है, ये हो गया। क्यों भाई रुक गया क्या? डिस्कनेक्ट हो गया क्या ये लग रहा है? हाँ चल नहीं रहा है क्या वीडियो? बड़ी मुसीबत है साला, कुछ समझ में नहीं आता है। ऐसा लग रहा है कि अब चल ही नहीं रहा है। हिमांशु ने बताया, बहुत अच्छे Himanshu ji, very good very good very good. Video चल रहा है बेटा, देखो बंद नहीं हुआ, यूट्यूब की थोड़ी बड़ी दिक्कत है। हाँ वीडियो चल रहा है, वीडियो चल रहा है, लिंक पे क्लिक करो। चल रहा है, चल रहा है यार, ये यूट्यूब की समस्या अपनी, कभी कभी डिस्कनेक्ट कर देता बीच बीच में, बीच बीच में डिस्कनेक्ट कर देता, ऐसा कुछ हुआ है। ये देखो अब ऐसा लग रहा है कि कोई जुड़ा ही नहीं है, सारा डेटा ही बंद हो गया। आप लोग ये बताओ, देख पा रहे हो मुझे? हाँ आज मुसीबत शाम से ही आई है तो सुबह भी तो रहेगी ना। नाभ्या ठीक है, ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलो ठीक है, आप लोग जानते हो तो ठीक है। इनकी संख्या जो होती बेटा उनको लिख लो, बोरान सिलिकॉन लिख लो। उपधातुएं जो होती हैं उनकी संख्या सात कुछ इस तरह से होती है, बोरान दूसरा सिलिकॉन ना चल रहा है भैया? देखो मुझे कुछ मालूम नहीं चल रहा है, आज डिस्टर्ब है, आज दिमाग डिस्टर्ब है पहले से भी। और लिखो बोरान सिलिकॉन के बाद जर्मेनियम आर्सेनिक, जर्मेनियम आर्सेनिक, और क्या है, एंटीमनी, टेल्यूरियम, ठीक है। लिखो जल्दी से फटाफट, एंटीमनी, ये उपधातुएं हैं सात मुख्य रूप से, ठीक है, एंटीमनी। और एक अगला होता है बेटा, ये पोलोनियम होता है और टेल्यूरियम होता है। क्या होता है? टेल्यूरियम। और सतवां जो होता है आपका पोलोनियम होता है। क्या होता है? पोलोनियम। सभी बच्चे लिख लो फटाफट, लिख लो पोलोनियम, ठीक है, डोंट वरी। हाँ ज़िंदगी है, बहुत कुछ ज़िंदगी में होता है। चलो अनुराग, संदीप, ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, खुशी सिंह, विपिन, सबका चल रहा है ना? देखो यार इंटरनेट जो है थोड़ा बहुत डिस्टर्ब चल रहा है आज, मुझे ऐसा लग रहा है। मेरा तो चल रहा है, मेरे में तो आ रहा वीडियो। खुशी सिंह, हाँ मेरा तो चल रहा है, पता नहीं तुम लोग का काहे नहीं चल रहा है। लिख लो इसे, सब लिख लो जल्दी जल्दी। बच्चों सुबह सात बजे वाले विज्ञान की क्लास बंद नहीं हुई है, ऊपर दी गई लिंक से आप पढ़ सकते हैं। कुछ बच्चों को लग रहा होगा कि क्लास बंद हो गई, यार मैं क्या बताऊं, बंद नहीं हुई है यार। वीडियो चल रहा है भैया, इनका नाम है अबाउट एक्साइटेड वीडियो, हिमांशु। चलो ठीक है, आप लोग बाद में भी देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैं कुछ तो पढ़ाऊँगा ही, बच्चे भाग गए, इंटरनेट आज बहुत दिक्कत कर रहा है, पता नहीं कौन सी ऐसी मुसीबत है कि।
हम्म चलो, तो ये आपके साथ हो गए मुख्य रूप से। इसके बाद हम लोग जो पढ़ेंगे बेटा उनका नाम क्या है, यौगिक, हाँ कंपाउंड पढ़ेंगे, आ, क्योंकि तत्व तो हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ लिया था। हाँ तत्व तो पिछली क्लास में पढ़ लिया था, ठीक है। चलो तो आप हेडिंग डालो अगला। देखो जो पदार्थ होता है उसमें दो प्रकार का होता है ना, एक शुद्ध होता है एक अशुद्ध होता है। तो शुद्ध पदार्थ में तत्व और यौगिक होता है, और जो आपका अशुद्ध पदार्थ होता है उसमें क्या होता है, मिश्रण होता है। और क्या होता है, और तुम बताओगे अब। हाँ मिश्रण होता है ना, और भी कुछ होता है ना, एक विलयन होता है क्या? हम्म देखो समझो, ठीक है, यहाँ पे समझो आप लोग, आ, कोई दिक्कत नहीं है बच्चा, जो भी है सब अच्छा है, जो हो रहा है वो अच्छा हो रहा है, डोंट वरी। चलो तो लिख दें पूरा सिस्टम से बना दें क्या? कमेंट वमेंट करो भाई तुम लोग। हाँ सोनू कमेंट आ रहा है, ठीक है बच्चा, वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलो चलो चलो, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके गुड। चलो देखो यहाँ से थोड़ा सा फिर से समझो। जो पदार्थ होता है बच्चा, पदार्थ होता है, इसके मुख्य रूप से दो भाग होते हैं, एक होता है शुद्ध, एक होता है अशुद्ध, ठीक है। तो जो शुद्ध वाला होता है बेटा, इसके फिर से दो भाग होते हैं। हाँ, जो शुद्ध वाला होता है इसके फिर से दो भाग होते हैं, और इन दो भागों में आपका एक यौगिक होता है, एक तत्व होता है, ठीक है। एक तत्व होता है, ये एक यौगिक होता है। और जो अशुद्ध होता है बच्चा, अशुद्ध पदार्थ में आपका, इसको आप मिश्रण भी बोल सकते हो, अशुद्ध मतलब या फिर मिश्रण, ठीक है। इसके भी दो भाग होते हैं, एक समांगी होता है और एक होता है विषमांगी, ठीक है। तो ये इतनी कहानी होती है जो मुख्य मुख्य होती है। सोनू गेमिंग, ठीक है ठीक है बच्चा। देखो इंटरनेट की समस्या नहीं, आज यूट्यूब की समस्या हुई थी थोड़ा सा। उसी वीडियो चल रहा है, अगर तुम्हारे पास दिमाग नाम की चीज़ है तो मैं काफ़ी देर से बोल रहा हूँ कि जो लिंक दी जा रही है उस पर कमेंट करो, चल जाएगा। वीडियो चल रहा है, वीडियो रुका नहीं था, एक बार डिस्कनेक्ट हो गया था ज़रूर, हाँ एक बार डिस्कनेक्ट हो गया था, ठीक है बेटा ना। चलो हाँ चलो ठीक है। तो और किसी को कोई परेशानी हो रही है क्या?
चलो ठीक है। तो बेटा देखो, हम लोगों ने तत्व और यौगिक की अगर बात करें तो इसमें हम लोगों ने एलिमेंट के बारे में पढ़ लिया है, पदार्थ के बारे में पढ़ लिया, शुद्ध और अशुद्ध पदार्थ या मिश्रण पढ़ लिया, इसमें हम लोगों ने तत्व भी पढ़ लिया है। अब हम लोगों को यौगिक पढ़ना है। हाँ, यौगिक पढ़ना है बेटा। और चीज़ यहाँ से देखो ध्यान से, ये समांगी और विषमांगी मिश्रण भी मैं तुम्हें पढ़ा चुका हूँ। हाँ, पढ़ा चुका हूँ ना। फिर बचा क्या है? हाँ, फिर क्या बचा है? हम्म, देखो बच्चा, जो लिंक दी गई है बच्चे उस पर क्लिक करके फिर से आएंगे, मुझे पता है लिंक वही है, क्लास भी वही है, चल भी रही है, लेकिन यूट्यूब एक बार डिस्कनेक्ट हो गया था, ये खुद ही अपना नौटंकी कर दिया, तो मैं क्या करूं उसमें। मैंने तो अपनी तरफ से इंटरनेट लगवाया, वाईफाई लगवाया, ब्रॉडबैंड लगवाया, मतलब इन-, इन्वर्टर भी लगवा लिया, सिटी में कोई मतलब नहीं था, फिर भी बीस हज़ार खर्चा कर दिया, अठारह बीस हज़ार। लेकिन अब अगर यूट्यूब की कोई दिक्कत है तो मैं क्या करूं। तो अब हमें क्या पढ़ना है, सिर्फ और सिर्फ हमें कंपाउंड पढ़ना है, यौगिक के बारे में पढ़ना है, बाकी ये सारी कहानी हमने कर लिया है। ठीक है, आप लोगों को दिख रहा है ना? ललित मीना पढ़ लो, ऐसे भी दिमाग आज डिस्टर्ब है, पढ़ लो तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ोगे ना तो तुम्हें हम बहुत, मतलब क्या बोलूँ, पढ़ लो पढ़ लो, रोने का अपना व्यवस्था ना करो, हाँ लाइफ में नहीं रोते ही रहोगे। चलो चलें आगे बढ़ें, ठीक है। अब हेडिंग डालो आप लोग, यौगिक, यौगिक यानी कंपाउंड। यहाँ पर हेडिंग लिखो यौगिक मतलब कंपाउंड। कंपाउंड क्या होता है समझो, जब भिन्न तत्वों के दो या दो से अधिक परमाणु एक निश्चित अनुपात में मिलकर के संयोजित होते हैं तब यौगिक बनता है। परिभाषा से तुम्हें कम समझ में आएगा, पहले उदाहरण देखो, पहले उदाहरण देखो तब समझ में आएगा। उदाहरण में जैसे एच टू ओ, ठीक है, समझ रहे हो ना, इसमें आपका एच टू और ओ मतलब हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। अभी रुको मैं बताता हूँ अच्छे से, पहले देख लो बस, पहले तुम देख लो फिर समझोगे। हाइड्रोजन और ये ऑक्सीजन, देखो सुनो सुनो सुनो, रेनू चौधरी यहाँ पे ये नंबर क्यों कमेंट कर रही भाई? हाँ, ये नंबर क्यों कमेंट कर रही है आप? यही करोगे क्या तुम लोग? देखो अब मैंने क्या कहा, जब भिन्न तत्वों के दो यौगिक, ओ सॉरी, दो या दो से अधिक परमाणु, भिन्न तत्वों का मतलब अलग अलग तत्वों, अलग अलग तत्वों का मतलब जैसे देखो आपका ऑक्सीजन हो गया, आपका हाइड्रोजन हो गया, ठीक है, भिन्न तत्वों के, या फिर कहा जाए कि दो अलग अलग दो अलग अलग तत्वों के परमाणु मिलते हैं आपस में, क्रिया करते हैं, तो एक क्या बनता है, यौगिक बनता है। क्या बनता है? एक कंपाउंड बनता है। कुछ समझ पा रहे हो ना? जैसे पानी, पानी आपका क्या है, एक कंपाउंड है, एक यौगिक है, ठीक है। तो बेटा जो पानी है वो क्या है, एक यौगिक है, और इसमें क्या क्या होता है, हाइड्रोजन होता है और क्या होता है, ऑक्सीजन होता है। भाई फालतू कमेंट वाले को ब्लॉक करते जाओ जल्दी जल्दी, देर ना करो। हाँ, जो फालतू कमेंट कर रहा है उसे तुरंत ब्लॉक करो, बिल्कुल देर ना करो, तुरंत ब्लॉक करो। चलो सचिन जी ठीक है, कमेंट आ रहा है, ओके। तो आप देखो जैसे पानी हो गया, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल रहा है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके क्या बन रहा है, पानी बन रहा है। तो हाइड्रोजन एक अलग तत्व है, ऑक्सीजन एक अलग तत्व है, दोनों मिलकर के क्या बनाया, पानी बनाया। समझ गए ना? जैसे देखो जब दो इंसान मिलते हैं तो एक बच्चा पैदा होता है, सुने हो कि नहीं है? हाँ, कहीं सुने हो कि नहीं? तो वो क्या हुआ, दो अलग अलग, दो अलग अलग प्राणी हुए ना, बस ऐसे समझ लो तुम, इसको याद रखोगे। चलो इसी तरह से एक और जान लो, एक और जान लो, जैसे N A C L, N A C L तुम लोगों ने सुना होगा, हाँ। इसमें क्या क्या मिलता है भैया? इसमें देखो एन ए मतलब सोडियम और सी एल, सी एल मतलब क्लोरीन। एन ए सी एल नमक होता है कि नहीं? हाँ, ये नमक है खाने वाला जो तुम खाते हो। हिमांशु वर्मा, ठीक है, कमेंट आ रहा है आपका। विपिन कुमार, ठीक है, बहुत अच्छे। देखो बच्चा एन ए सी एल में क्या है, इसमें सोडियम भी होता है, क्लोरीन भी होता है। हाँ, समझ गए ना? नहीं मजाक नहीं कर रहा हूँ मैं, सीरियसली बताया जो बताया यौगिक वाला एग्जाम्पल, तुम उससे भी कुछ समझ सकते हो थोड़ा बहुत। चलो इरफान अंसारी कुछ समझ में आ रहा है? मनोज यादव, गीता जितेंद्र, विकास भिंड, प्रमोद कुमार राजपूत बता रहे हैं जल मीथेन और चीनी नमक जो भी है, ठीक है, तुम्हारा सब सही है। हाँ, चीनी में भी बहुत कुछ होता है। चीनी का सूत्र जानते हो? चीनी में भी बहुत कुछ मिला होता है, कई प्रकार के तत्व होते हैं उसमें। ऐसे नहीं चाय पी के नशा आ जाता तुम लोग को।
चलो ठीक है, तो ये आप समझ गए, यौगिक समझ गए। मुझे नहीं लगता इसमें और ज़्यादा टाइम देना चाहिए, कोई मतलब नहीं है। मतलब दो अलग-अलग प्रकार के जो तत्व हैं, दो एलिमेंट आपस में मिलते हैं, केमिकल रिएक्शन होता है तो एक यौगिक बनता है, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल दो ठीक देख लिए तुम, ऐसे बहुत सारे होते हैं, जैसे चीनी बता रहा बंदा, ये भी ठीक है, हाँ, नमक, पानी, बहुत कुछ होता है, मीथेन हो गया, हाँ, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, ये सभी क्या है, यौगिक है। अगला जो है बेटा, अब इसमें कुछ बचा नहीं है, चैप्टर दो आपका ख़त्म हो गया है। आपका पीडीएफ फाइल आ, कल या परसों तक PVR STUDY के टेलीग्राम चैनल पे भेज दिया जाएगा, ठीक है। चैप्टर दो का पीडीएफ फाइल कल या परसों तक PVR STUDY Telegram channel पे भेज दिया जाएगा। अगर आपने टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया बेटा तो ज्वाइन कर लो, ठीक है। नहीं ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लो बाबू। कमेंट के चक्कर में पढ़ने से पूरी क्लास ख़त्म हो जाती है ना, हम लोग का कमेंट पढ़ने से कोई मतलब है नहीं। चलो, मिश्रण और यौगिक, हाँ, मिश्रण और यौगिक में अब हम लोगों को क्या पढ़ना है, अंतर पढ़ना है। क्या पढ़ना है, अंतर पढ़ना है। क्या आप लोग जानते हो? जो जो जानता है वो बताए। हाँ जल्दी बोलो, क्या आप ये अंतर जानते हो? कंपाउंड एंड मिक्सचर, इनमें डिफरेंस जानते हो कि नहीं आप? हम्म, जानते हो बच्चा? देखो तुम्हारा इंटरनेट नहीं चल रहा है। वर्तिका श्रीवास्तव जी होती है, क्यों बताइए, क्या प्रॉब्लम है आपकी? चलो नंबर पे संपर्क करो बाबू। देखो यहाँ पे कमेंट करने से कोई मतलब है नहीं, पहले क्लास पढ़ लो। आ, चार्ज तो है ना कैमरा। हम्म, देखो मिश्रण एक अलग प्राणी है, यौगिक एक अलग प्राणी है, दोनों के अलग अलग गुण है, प्रगुण है, वो मैं तुम्हें बताया हूँ। हाँ अभी मैं कमेंट उधर रख देता हूँ क्योंकि तुम लोग ना, तुम लोग मुझे जीने नहीं दोगे। चलो जो जो जानते हैं मिश्रण और यौगिक क्या होता है वो बोलें यस, जल्दी जल्दी बोलो यस। जानते हो ना तुम, जानते हो कि नहीं? चलो बताओ, सभी बच्चे बताओ, जानते हो ना बच्चा? ठीक है, बहुत ही आसान होते हैं मिश्रण और यौगिक, ये सब बहुत ही आसान है, वेरी गुड। चलो बच्चे ठीक है, ठीक है, डोंट वरी, ओके, सब कुछ मस्त चल रहा है। हाँ ठीक है, तो आप लोगों को लिखना नहीं, केवल समझना है, सुनना है बस, हाँ लिखना नहीं है। देखो मिश्रण से इसके संघटक पदार्थों को भौतिक विधियों द्वारा जैसे कि निस्पंदन या फिर वाष्पन उत्प और ऊर्ध्वपातन आदि के द्वारा पृथक किया जा सकता है। समझो, आ, पहला जो है इसका टाइटल क्या डालोगे तुम?
पहला जैसे देखो मिश्रण, कोई मिश्रण का एक एग्जाम्पल बताएगा? हम्म कोई मिश्रण का एक एग्जाम्पल बताएगा बेटा? बताओ जल्दी से। मैंने बहुत बार तुम्हें पढ़ाया मिश्रण, लेकिन अब तुम ना बता पाओ तो अलग बात है। मिश्रण में जो दो प्रकार के तत्व होते हैं, जो हो, मतलब उनमें मिले होते हैं, जिनको मिला के तुम मिक्सचर बनाए हो, उन्हें अलग अलग कर सकते हो। जैसे मोटा मोटा उदाहरण ले लो तुम, बहुत बड़ा नहीं। मान लो कि तुम गेहूं ले लिए, चावल ले लिए, गेहूं और चावल आपस में एक कम मिला लो, चला लो मिला के, एक किलो गेहूं एक किलो चावल, तो क्या होगा, दोनों एक कम मिल जाएगा। लेकिन तुम्हें दोनों अलग अलग दिखेगा, ये गेहूं है चावल है, दिखेगा ना। फिर तुम दोनों को अलग अलग कर भी सकते हो, एक एक बीन सकते हो, उसे चाल सकते हो, कुछ भी करके अलग अलग कर सकते हो ना। मिश्रण के उदाहरण आप लोगों को अच्छे से पता होगा, है ना। चलिए ठीक है, तो ये तो मैं एक मोटा मोटा एग्जाम्पल बताया जैसे कि तुम अपने घर में सुन सको, समझ सको। इसके अलावा बच्चा जो है हवा, हवा भी क्या है, एक प्रकार का मिश्रण है। हाँ, हवा भी क्या है, एक प्रकार का मिश्रण है। नमक और पानी क्या है, एक प्रकार का मिश्रण है। चीनी और पानी क्या है, एक प्रकार का मिश्रण है। हवा मिश्रण कैसे है, देखो जब आदमी वेंटिलेटर पे जाता है, अभी देखो कोरोना का माहौल चल रहा था, तो उसको ऑक्सीजन लगाई जाती है ना। ऑक्सीजन कहाँ से आती है बताओ? जो नॉर्मल ऑक्सीजन हमारे पर्यावरण में है उसमें तो तीन या तीन से अधिक गैसें होती हैं, मुख्य रूप से आपके ऑक्सीजन होती है, नाइट्रोजन होती है, कार्बन डाइऑक्साइड होती है। लेकिन इन सबको और सबको निकाल करके सिर्फ ऑक्सीजन ऑक्सीजन को उस प्राणी के शरीर में लगाया जाता है, मतलब इंटर किया जाता है, जिससे कि वो आसानी से सांस ले सके और ज़िंदा रह सके। ठीक है, हाँ। समझ रहे हो ना। तो मिश्रण में जो है भौतिक विधियों द्वारा इनको अलग अलग किया जा सकता है, मतलब उनमें जो मिले हुए आपके अलग अलग तत्व हैं या अलग अलग पदार्थ हैं, उन्हें तुम अलग कर सकते हो। ठीक है, एक मिनट रुक जाओ, मुझे देखने दो, कमेंट देखने दो मुझे, इनका क्या कर रहे हैं ये सब, पढ़ वढ़ रहे हैं कि नहीं। नरेश, ज्योति सिंगरौल, गीता, ठीक है, फिर रुक गया का ये? खुशी सिंह पढ़ाई कर लो, नहीं तुम्हें ब्लॉक कर देंगे अब। खुशी सिंह तुम्हें पढ़ना है कि नहीं? हाँ पढ़ना है तो पढ़ लो, ना पढ़ना निकल लो यहाँ से, भाग जाओ यहाँ से। बेवकूफ़ कहीं का, आधा घंटा से दिमाग नहीं चाट रहा है एकदम, पूरा कमेंट आ रहा है, कमेंट आ रहा है, मतलब इनसे कोई बात करो बस, इनका ये मतलब है। चलो देखो और आगे क्या है, आगे देखो बच्चा, इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। हम्म हमें तो अंतर पढ़ना है ना। तो मिश्रण में क्या है, भौतिक विधियों द्वारा इन्हें पृथक किया जा सकता है, अलग अलग किया जा सकता है। जैसे चीनी और पानी का घोल हो गया, तो बेटा चीनी और पानी का जो घोल है उसे घोल के तुम शरबत बना लिए, लेकिन तुम उसमें से चीनी और पानी अलग अलग कर सकते हो, उसको सुखा करके, गर्मा करके, उबाल करके, जैसे भी तुम चीनी और पानी अलग कर सकते हो।
तो इसमें हम अलग अलग कर सकते हैं, लेकिन इसमें हम भौतिक विधियों द्वारा अलग अलग नहीं कर सकते हैं। जैसे पानी ले लो, पानी क्या ये एक यौगिक है, तो ये बताओ क्या तुम पानी में से हाइड्रोजन निकाल सकते हो हाथ डाल के, या फिर किसी भी तरीके से अपने घर में? बोलो, पानी, पानी में से हाइड्रोजन ऑक्सीजन निकाल सकते हो अलग अलग? नहीं ना। तो बच्चा देखो, इन्हें भौतिक विधि द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है। जैसे नमक, नमक तुम्हारे घर में है ना, नमक खाते हो, हाँ, चटपटा बनाते हो, क्या उसमें से क्लोरीन निकाल सकते हो नमक से? भौतिक विधि द्वारा क्लोरीन नहीं निकलेगी। हाँ, निकाला जा सकता है रासायनिक विधि द्वारा, और भी बहुत सारी प्रक्रिया है इस जीवन में, सब कुछ हो सकता है, लेकिन हम डायरेक्टली भौतिक विधि द्वारा नहीं निकाल सकते। लेकिन अगर कोई चीनी और पानी घोला है तो भैया तुम घर पे अपने चीनी पानी अलग अलग कर सकते हो, भाई कर सकते हो कि नहीं? तुम ऐसे देखो सिंपल सा, मान लो एक गिलास पानी ले लिया, एक गिलास पानी ले लिया, उसमें 200 ग्राम चीनी घोल लिया, भाई खूब गाढ़ा गाढ़ा घोल लिया, बन गया। अब तुम्हें क्या करना, चीनी और पानी अलग करना है, पानी सूखा तो चीनी अलग हो जाएगी, मात्रा भले थोड़ा बहुत कम हो जाए लेकिन अलग तो हो जाएगी ना। लेकिन तुम नमक लेके कहो क्लोरीन निकाल लें तो बच्चा ये संभव नहीं है, ठीक है। पानी लेके हाइड्रोजन निकाल लें तो ये संभव नहीं है। तो नमक और पानी का जो घोल है वो क्या है? नमक और पानी का जो घोल है वो एक प्रकार का मिश्रण है, लेकिन जो नमक है खुद वो एक यौगिक है। नमक क्या है? खुद एक यौगिक है, एक कंपाउंड है, उसमें जो तत्व घुले हैं, वो सॉरी आपस में रिएक्शन करके बने हैं, उन्हें अलग अलग तुम नहीं कर सकते हो, ठीक है। जो फालतू कमेंट करे उसे तुरंत ब्लॉक करो, फटाफट ब्लॉक करो। हाँ, और हाँ सुनो, जो लोग पढ़ रहे हैं तुम लोग कमेंट के पीछे ना पड़ो, जो मर रहे हैं उनको मरने दो उसमें एकदम से, समझ रहे हो ना तुम कि नहीं? जो पढ़ रहे हैं, देखो बेटा तुम्हें कमेंट करने को तो नहीं बोल रहा हूँ मैं बार बार, कमेंट तुम बंद कर दो, ठीक है। मैं बताता हूँ तरीका, देखो कमेंट बंद करके सिर्फ पढ़ाई करो, और उसके बाद जब मैं बोलूँ तो कमेंट करो। जैसे कोई चीज़ पूछा तो कमेंट कर दो, नहीं फिर बंद कर लो, नहीं तो तुम लोग परेशान होते रहोगे, जो नहीं पढ़ने वाले वो करते रहेंगे और फिर मेरा भी दिमाग डिस्टर्ब रहेगा। तो ऐसे फ़ोन करके पढ़ो, ऐसे करके, ठीक है, ऐसे फ़ोन घुमा करके पढ़ो, ऐसे ऐसे, ठीक है। और उसके बाद जो स्क्रीन पे ऐसे ऐसे कमेंट आता है ना, वैसे तो मैं कुछ लिख रहा हूँ नहीं, इनको आने दो, इनको ऐसे स्क्रीन पे टच करो, ऊपर यहाँ पे एक कमेंट आएगा ना, यहाँ पे हेडिंग के बाद में, इस पे टच कर दो, कमेंट हट जाएगा, आएगा ही नहीं। ये बस ऐसे ही इस पे टच कर दो, फिर क्या होगा, कमेंट नहीं आएगा। और फिर पढ़ाई करो सिर्फ और सिर्फ। जब मैं कुछ पूछूं तब तुम एक बार कमेंट कर दो आकर के, फिर वैसे कर लो बस, समझ गए ना कुलदीप कुमार, समझ में आ रहा बेटा कि नहीं? तुमको तुम ब्लॉक कर देंगे, बहुत बड़ा नालायक हो तुम। हम्म, रोज एक चीज़ पूछता है, रोज पूछता है, रोज नहीं चलेगा, आज के बाद मत पूछना।
नहीं चलेगा, बस चलो। इसका दूसरा जो अंतर है वो क्या है? मिश्रण में उसके संघटक पदार्थों के सभी गुण पाए जाते हैं। मिश्रण में उनके संघटक पदार्थों के सभी गुण पाए जाते हैं। यानी अगर तुम चीनी और नमक घोल रहे हो तो तुमको मीठा भी लगेगा, नमकीन भी लगेगा। बोलो लगेगा कि नहीं? हम्म? लगेगा कि नहीं? चीनी और नमक घोलोगे तो क्या होगा? मीठा लगेगा ना? हाँ, मीठा लगेगा ना? बोलो हाँ या नहीं। चीनी और नमक ले लो, उसका भी क्या बन जाएगा? एक मिश्रण बन जाएगा। तो बेटा अगर चीनी और नमक मिला के खाओगे तो तुम्हें मीठा भी लगेगा, नमकीन भी लगेगा। यानी मिश्रण जो होता है उसमें जो जो तत्व घुले हैं उन दोनों के गुण रहेंगे। लेकिन यौगिक में ऐसा नहीं होता। यौगिक में ऐसा क्यों, कैसे नहीं होता? उदाहरण जान लो, जैसे नमक हो गया, नमक एक यौगिक है। नमक क्या है? एक यौगिक है। इसमें एन होता है और सी एल होता है, यानी सोडियम और क्लोरीन होता है। भैया नमक अगर तुम खा रहे हो और तुम अलग से सोडियम खा लिए या अलग से क्लोरीन, तो इनका स्वाद नमक से बिल्कुल अलग होगा और उसका असर भी तुम्हारे शरीर पे अलग होगा। समझ गए कि नहीं कुछ? यानी कहने का ये है कि बच्चा जो मिश्रण होता है उसमें जो दो तत्वों को मिला के मिश्रण बनाते हैं, वो मिश्रण बनने के बाद भी उनमें उसके गुण पाए जाते हैं। लेकिन जो यौगिक होता है उसमें से अगर तुम दोनों तत्व को अलग अलग कर दो यौगिक से, जैसे नमक हो गया एन सी एल होता है ये, तो एन अलग कर दो, सी एल अलग कर दो, तो तुम्हें अगर एन को अलग चखोगे, सी एल को अलग चीखोगे, मतलब खा के देखोगे, तो इनका स्वाद नमक जैसे नहीं होगा। समझ गए ना? ठीक है, आगे आगे अगर हम बात करें, इनके और भी गुण हैं, बहुत सारे गुण हैं भाई। देखो समझ लो सिर्फ और सिर्फ, बाकी तो पीडीएफ फाइल मिल ही जाएगी तुम्हें, समझ जाओ बस एक बार इसमें से, ठीक है, एक बार समझ जाओ, बाकी तो तुम पढ़ ही लोगे। मिश्रण के निर्माण में ऊर्जा यानी ऊष्मा और प्रकाश इत्यादि के रूप में न शोषित होती है और ना ही मुक्त होती है। क्या समझे भैया? तुम्हें दो चीज़ आपस में मिलाना है, उसमें कोई ऊर्जा ऊष्मा की ज़रूरत नहीं है कि चलो गैस चलाओ तब मिलेगा। हाँ नहीं, यानी मिश्रण बनाने में तुम्हें ऊर्जा और ऊष्मा अवशोषित या शोषित नहीं करना होता, उससे कोई मतलब नहीं होता है। लाइट नहीं है हाँ, लाइट नहीं है फिर भी तुम क्या कर सकते हो भाई? चीनी लिया, पानी में घोला, फट से पी गया, उसमें कोई तुम्हें ना गैस की ज़रूरत है, ना तुम्हें बिजली की ज़रूरत है, ना पंखा की ज़रूरत है, कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर तुम्हें यौगिक बनाना है, यौगिक बनाना है तो क्या होगा भैया? इसमें जो ऊर्जा है ना वो ऊष्मा या प्रकाश के रूप में शोषित होती है। यानी सोडियम और क्लोरीन को मिला करके तुम्हें क्या करना पड़ेगा, उनमें रिएक्शन करवाना पड़ेगा, तब जाके नमक बनेगा। हाँ, क्या बनेगा बताओ? ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं यौगिक में। जैसे आप पानी ले लो, हाइड्रोजन वाला ले लो, हाँ, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होता पानी में, तो कुछ समझ में आ रहा कि नहीं भाई? सीधी सी बात आप ये समझ लो, जितने भी यौगिक होते हैं कंपाउंड होते हैं। जैसे तुम्हें चीनी बनाना है, सब कुछ छोड़ो, भाड़ में जाए, सब किनारे करो, चीनी ले लो। चीनी क्या है? चीनी एक प्रकार का यौगिक है, हाँ, ये कंपाउंड है। अच्छा एक बात बताओ, तुम गन्ना ले लो एक डंडा सा इतना बड़ा सा, क्या उससे चीनी बना सकते हो बिना लाइट बिजली पानी के? चीनी से, ओ सॉरी, गन्ने से तुम बिना गैस बिना बिजली के चीनी बना सकते हो? ना तुम्हारे पास गैस है, ना तुम्हारे पास बिजली है, ना तुम्हारे पास पानी है, कुछ नहीं है, तो क्या तुम चीनी बना सकते हो? या गन्ना छोड़ो, रस ले लो, ठीक है, एक लीटर गन्ने का रस ले लो, गन्ने के रस से चीनी बनती है ना भाई, शुद्ध वाली तो गन्ने के रस से ही बनती है, बाकी भगवान जाने किससे बनती है। तो बच्चा हो, गन्ने के रस से तुम बिना गैस के, बिना बिजली के, बिना किसी माध्यम के चीनी नहीं बना सकते हो। क्यों? क्योंकि चीनी एक यौगिक है, एक कंपाउंड है, और कंपाउंड के निर्माण के लिए ऊर्जा जो होती है वो इसमें खर्चा की जाती है। बिना ऊर्जा खर्चा किए, चाहे वो ऊष्मा के रूप में हो चाहे प्रकाश के रूप में हो, कंपाउंड नहीं बनते हैं। समझ रहे हो ना? कुछ समझ रहे हो ना? तो ये थी आपका मुख्य दूसरा वाला जो अंतर था कि यौगिक का निर्माण के लिए ऊर्जा खर्चा होती है, मतलब ऊर्जा जो है वो ऊष्मा या प्रकाश के रूप में शोषित की जाती है, लेकिन मिश्रण के निर्माण में ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। ठीक है, समझ रहे हो ना? सभी समझ रहे हो मेरी बात? चलो आगे आगे समझो। रितु यादव कुछ समझ में आ रहा है? गीता, प्रेमचंद, जितेंद्र सिंह, मनोज, नाव्या गुप्ता। देखो ये समझने वाली क्लास है, अगर तुमको पढ़ना ज़िंदगी में कुछ करना तो समझ लो, एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, बहुत ही मज़-, मज़ेदार क्लास होती है साइंस की। लेकिन जो पढ़ने वाले हैं वो जो नालायक इसमें कमेंट कर रहे हैं, हाँ रेनू बोलो, तुम बोल नहीं रही हो बहुत देर से, बहुत देर से तुम बोल नहीं रही हो, हाँ उनको अपनी ज़िंदगी से कोई मतलब नहीं, बस वहाँ बोला ही रहे हैं उतना, मतलब पूरा टाइम यही कर रहे हैं, उनको पढ़ने से भी कोई मतलब नहीं है। तो मैं क्या करूँ बताओ? हम्म, क्या किया जाए फिर ऐसे लोगों का क्या किया जाए? आठ बजने वाला है, कक्षा दस का भी क्लास है, क्या किया जाए यार, सब टाइम इकट्ठा हो जाता है, क्लास सब एक पे आ जाती है।
एक और अंतर सुन लो, उसके बाद बंद करते हैं। इसका मिश्रण का जो संगठन होता है, तुम समझा ना पाओगे, संगठन, संगठन, ठीक है। मिश्रण का जो संगठन होता है बच्चा, वो क्या होता है, अनिश्चित होता है, अर्थात इसमें सम्मिलित अवयव किसी भी अनुपात में हो सकते हैं। मिश्रण का संगठन निश्चित नहीं होता है, इसमें शामिल किए गए जो अवयव हैं वो किसी भी रेशियो में हो सकते हैं। यानी हमें चीनी का शरबत बनाना है, चीनी का शरबत एक मिश्रण है, तो भाई हम गरीब लोग हैं, हमारे पास थोड़ा चीनी है, दस ग्राम, तो हम क्या करेंगे, अपनी संतुष्टि के लिए एक गिलास पानी में घोल लेंगे। हाँ, इतने चीनी घोल के पी गए, भले फीका फीका लगा लेकिन पी गए, उसमें कोई रोकेगा नहीं, नहीं तुम इतने चीनी का नहीं बना सकते हो, नहीं। हम्म, यानी इसमें कोई निश्चित नहीं है कि तुम कितना चीनी मिलाओगे, कितना पानी मिलाओगे, तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है मिश्रण में। लेकिन बच्चा यौगिक बनाने में ऐसा नहीं होता है। अगर तुम्हें नमक बनाना है, अगर तुम्हें नमक बनाना है तो तुम्हें सोडियम और क्लोरीन की मात्रा जो है वो एक निश्चित अनुपात में रखनी पड़ेगी, नहीं तो पता चले तुम सोडियम ज़्यादा डाल दो, क्लोरीन थोड़ा सा डालो, तो वो नमक नहीं बनेगा, कुछ और बन जाएगा। समझ रहे हो ना बच्चा? हाँ समझ रहे हो ना? इसी तरह से बहुत सारे यौगिक हैं। अगर कोई भी कंपाउंड तुम्हें बनाना है, हाँ जैसे मान लो अगर तुम्हें ऑक्सीजन बनाना है, या मान लो, हाँ वही मान लो, तो उसमें हाइड्रोजन और आ, वो क्या होता है, सॉरी पानी के बारे में बात कर रहे थे, पानी भी कर ले सकते हो, लेकिन ऐसे तो कोई बनाता है नहीं पानी। हाँ हाँ पानी बनता है थोड़ा बहुत, लेकिन वो पीने वाला नहीं। ये बताओ आप लोगों को कुछ समझ में आ रहा कि नहीं? हम्म कुछ समझ में आ रहा है? आ रहा समझ में? तो देखो दूसरा जो अंतर था वो क्या था, संगठन। मिश्रण बनाने के लिए इनमें शामिल किए गए जो तत्व हैं उनकी मात्रा निश्चित हो या कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब कितने भी अनुपात में तुम मिला करके मिश्रण बना सकते हो। लेकिन यौगिक बनाने के लिए दो जितने भी पदार्थ उसमें मिलाए जाते हैं उनका एक निश्चित अनुपात होना चाहिए, नहीं तो वो यौगिक के अलावा कुछ और बन जाएगा। हम्म तो फिर आज जो है आठ बज चुका है, मुझे लग रहा है क्लास बंद कर देनी चाहिए। अच्छा दस वालों का भी पढ़ाना है, क्या बताऊँ मैं, सब इकट्ठा हो जाता है यार। हम्म चलो ठीक है, पंद्रह मिनट देर से ही पढ़ाएंगे, लेकिन दस वालों को भी पढ़ाना है, तो आप लोगों का क्लास यहीं पे बंद होता है। बहुत बहुत thank you आप सभी को। माफ़ी चाहते हैं बच्चों, क्लास ज़्यादा देर नहीं हो पा रही है, लेकिन हाँ एक काम करते हैं, साइंस का क्लास दिन में एक आध बार और रख दें का, कोई बात नहीं, साइंस में बहुत कुछ है ही नहीं, बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा, जाने तो छोड़ो। ठीक है, तो टाइम याद रखें, सुबह सात बजे से क्लास होती है और ये PVR study two point zero channel पे सुबह सात पंद्रह से होती है, जिस पे आप अभी पढ़ रहे हो। अगर आप PVR study channel number दो पे हो तो इस पे सात पंद्रह से होती है। ठीक है, विकास।